नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
जिम ट्रेनर विक्रम सिंह को गोली मारने के मामले में पुलिस ने पटना के फेमस फिजियोथेरेपिस्ट राजीव कुमार सिंह और उनकी पत्नी खुशबू सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। विक्रम सिंह ने खुशबू पर गोली मरवाने का आरोप लगाया था। विक्रम भी खुशबू के करीब आया था। दोनों की तस्वीरें भी सामने आई हैं। पुलिस को दिए गए बयान में विक्रम ने दावा किया है कि उसे जान से मारने की कोशिश खुशबू सिंह और उनके पति फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर राजीव सिंह ने की है। विक्रम के गंभीर आरोपों को पुलिस ने जांच में सही माना। इसके बाद मिले सबूत और क्लू के आधार पर डॉक्टर दंपत्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस की जांच में पता चला है कि राजीव कुमार सिंह ने एक कुख्यात अपराधी को कांटेक्ट किया। जिम ट्रेनर को जान से मारने के लिए उसने 3 लाख रुपए का कॉन्ट्रैक्ट दिया था। फिर उस कुख्यात ने बेगूसराय के रहने वाले अमित नाम के एक अपराधी को पेटी कॉन्ट्रैक्ट दिया, जो कदम कुआं में किराए के मकान में रहता है। सूत्र बताते हैं कि अमित ने अपने दोस्त सरफराज रोहित और दो साथियों को इस वारदात को अंजाम देने में इस्तेमाल किया। विक्रम की हत्या करने के उद्देश्य से शनिवार को उसके ऊपर सुबह सुबह गोली बरसाई। इस मामले में पुलिस ने कुछ अपराधियों को भी अपने कब्जे में ले रखा है। पुलिस की तरफ से अभी पूरा खुलासा किया जाना बाकी है। जिम ट्रेनर ने पुलिस को बताया कि हम डॉक्टर राजीव सिंह को जिम सिखाने जाते थे। वहां मैम से बातचीत शुरू हो गई। मुझे कुछ ठीक नहीं लगा तो कुछ समय बाद ही हम उनके पास से हटना चाहने लगे। हटना चाहा तो मुझे वह ब्लैकमेल करने लगी, कभी सुसाइड कर लेंगे तो कभी कुछ। धीरे धीरे हम हटने चले गए। कहा कि वह मेरे साथ ज़बरदस्ती रिलेशन में रहना चाहती थी। मैं ऐसा नहीं चाहता था। मुझे तरह तरह से ब्लैकमेल किया। ये कहा कि घर पर जाकर हम हंगामा कर देंगे। हम उनके साथ डर के कारण रहे। हम हटने लगे तो हंगामा कर दिया। जिम में आकर एक एक महीना बैठी रही। कई कई बार हम घर छोड़कर भाग जाते थे, नंबर बदल देते थे, नया नंबर ले लेते थे। स्टूडेंट्स के सामने भी कई बार हंगामा कर चुकी थी। उन्होंने फेक आईडी बनाकर सोशल मीडिया पर 3 महीने तक टॉर्चर भी किया, जिस दौरान खुशबू मुझे परेशान कर रही थी। मैंने राजीव सर को 2 बार कॉल किया। मैंने उन्हें भी बताया कि सर मैम मुझे परेशान कर रही हैं। उन्होंने कहा था कि प्रूफ लेकर आओ तो फिर देखते हैं, उसे सल्टा देंगे। पटना पुलिस ने इस मामले की जांच करते हुए घायल जिम ट्रेनर का मोबाइल जब्त कर लिया है। उसके बाद पुलिस ने कॉल डिटेल्स को खंगाला। एसएसपी उपेंद्र कुमार शर्मा के अनुसार खुशबू और विक्रम के बीच इस साल के जनवरी से लेकर अब तक 1100 बार बात हुई है। इन दोनों के बीच लेट नाइट में भी कॉल पर बात हुई है। अधिकांश कॉल 30 से 40 मिनट के हैं।
शुरुआती जांच में पुलिस को इस बात के भी सबूत मिले हैं कि इस साल 18 अप्रैल को पहली बार डॉक्टर राजीव ने कॉल कर विक्रम से सीधे तौर पर बात की थी। उसी दरमियान उन्होंने उसे जान से मारने की धमकी भी दी थी। पूछताछ के दौरान बार बार डॉक्टर और उनकी पत्नी अपना बयान बदल रहे हैं। Bureau report, IPN।